नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर विवाद के बीच मनसे चीफ Raj Thackeray ने सीएम Uddhav Thackeray के लिए चिट्ठी लिखकर दी खुली चुनौती। कहा, सरकार हमेशा नहीं रहती, हमारे सब्र का इम्तिहान ना लें, हमें जवाब देना आता है। दरअसल जिस तरीके से महाराष्ट्र में इन दिनों लगातार विवाद छिड़ा चला आ रहा है लाउडस्पीकर के मुद्दे को और Hanuman Chalisa को लेकर, इसी बीच जिस तरीके से मनसे चीफ Raj Thackeray की तरफ से एक अल्टीमेटम दिया गया था, उन्होंने कहा था कि 3 मई तक महाराष्ट्र में जितने भी अवैध लाउडस्पीकर हैं वो हट जाने चाहिए। पर इसी को लेकर आज महाराष्ट्र की पुलिस की तरफ से कार्रवाई की जा रही है। महाराष्ट्र के सैनिकों के ऊपर उन्हें जेल में डाला जा रहा है और वहीं कुछ लोगों की गिरफ्तारी को लेकर नोटिस दे दिए हैं महाराष्ट्र पुलिस ने। और इसी को लेकर कल मनसे चीफ Raj Thackeray ने सीएम Uddhav Thackeray के लिए चिट्ठी लिखी और उन्होंने खुली चुनौती दी Uddhav Thackeray के लिए और कहा कि सत्ता हमेशा नहीं रहती है, हमारे सब्र का इम्तिहान ना ले, हमें जवाब देना आता है। क्योंकि जिस तरीके से कार्रवाई की जा रही है महाराष्ट्र के सैनिकों के ऊपर, उन्हें जेल में डाला जा रहा है। इसी को लेकर एक पत्र लिखा है Raj Thackeray ने, जो कि मराठी में भी लिखा हुआ है और उसे सोशल मीडिया पे यानी कि अपने Twitter पर पोस्ट किया है Raj Thackeray ने। आपको बताते हैं कि आखिरकार इस पत्र में Raj Thackeray ने क्या-क्या लिखा है और किन चीजों को लेकर चुनौती दी गई है Uddhav Thackeray के लिए, क्योंकि इतना ज्यादा जो गुस्सा यानी कि जो चुनौती दी गई है Raj Thackeray की तरफ से साफ दर्शाता है कि किस तरीके का माहौल इस वक्त पर महाराष्ट्र में बना हुआ है। Loudspeaker के मुद्दे को लेकर जहां एक बार बार पर Raj Thackeray ने इस बात को छेड़ा कि 3 तारीख तक लाउडस्पीकर हट जाने चाहिए, अवैध लाउडस्पीकर महाराष्ट्र से हट जाने चाहिए, नहीं तो हम दुगनी आवाज में Hanuman Chalisa का पाठ पढ़ेंगे। पर उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस की कार्रवाई महाराष्ट्र के सैनिकों पर जारी है और इसी को लेकर ये पत्र लिखा गया है। आपको बता देते हैं कि इस पत्र में आखिरकार क्या लिखा गया है, किन चीजों का उल्लेख किया गया है Raj Thackeray ने अपने इस पत्र में। Raj Thackeray ने कहा है कि दमनकारी नीतियों को देख रहा है हिंदू, हिंदू समाज देख रहा है कि किस तरीके से दमनकारियां, दमनकारी नीति अपनाई जा रही है महाराष्ट्र सरकार की तरफ से। Raj Thackeray ने अपने पत्र में लिखा कि हमारे हजारों कार्यकर्ताओं को तड़ीपार किया और कईयों को जेल में डाल दिया गया है। किस लिए? ध्वनि प्रदूषण को रोकने के लिए मस्जिदों से अवैध लाउडस्पीकर हटाने की मांग करने के लिए पिछले एक हफ्ते में सरकार जिस तरीके से महाराष्ट्र के सैनिकों को दबाने के लिए पुलिस बल का इस्तेमाल कर रही है, क्या राज्य सरकार या पुलिस ने कभी मस्जिदों में छुपे हथियार आतंकियों को खोजने के लिए ऐसा सर्च ऑपरेशन चलाया है? पुलिस हमारे साथी संदीप देशपांडे और कई अन्य कार्यकर्ताओं की तलाश ऐसे कर रही है जैसे कि वह पाकिस्तान के आतंकवादी हों। सभी मराठी लोग, सभी हिंदू लोग खुली आंखों से देख रहे हैं। उन्होंने पुलिस को महाराष्ट्र के सैनिकों के खिलाफ ये क्रूर दमनकारी कार्रवाई का आदेश दिया है और उसके लिए Uddhav Thackeray के लिए ये पत्र दिया गया है Raj Thackeray की तरफ से। महाराष्ट्र में लगातार राजनीति गरमाई हुई है इन्हीं मुद्दों को लेकर कि किस तरीके से Uddhav Thackeray जो हैं वो एनसीपी और Congress के साथ सरकार बनाने के बाद अब फैसला जब लेते हैं तो तीनों पार्टियों से मिलकर ही उनका सलाह मशवरा लेकर ही कोई फैसला लिया जाता है। और यही बड़ा कारण है कि जब से Uddhav Thackeray को लेकर ये बातें कही जा रही हैं कि अवैध लाउडस्पीकर महाराष्ट्र से हटाने चाहिए, Raj Thackeray कई बार इस बात को कह चुके हैं कि महाराष्ट्र में अवैध लाउडस्पीकर आखिरकार क्यों नहीं हटाए जा रहे हैं। और वहीं अगर दमनकारी नीतियों का जिस तरीके से जिक्र किया गया है, Raj Thackeray ने अपने पत्र में इन चीजों को लिखा है, तो यहां से जो तमाम लोग हैं वो भी अपनी राय रख रहे हैं इस पूरे प्रकरण को लेकर। और लोगों का कहना है कि महाराष्ट्र की सरकार जो है वो अवैध लाउडस्पीकर तो नहीं उतार रही है। अगर वहीं पे कोई स्त्री यानी कि निर्दलीय सांसद नवनीत राणा जैसी स्त्री अगर वो नव सांसद हैं, अगर वो Hanuman Chalisa का पाठ करने की बात कहती हैं तो उन्हें जेल में डाल दिया जाता है, उनके ऊपर देशद्रोह का मामला तक लगा दिया जाता है। ये किस तरीके की सरकार चला रहे हैं Uddhav Thackeray? ये तमाम जो लोग हैं वो आज महाराष्ट्र सरकार को लेकर सवाल उठा रहे हैं। और इसी बीच जो चैलेंज दिया गया है Raj Thackeray की तरफ से महाराष्ट्र के सीएम Uddhav Thackeray को लेकर, इस पर क्या जवाब आता है शिवसेना की तरफ से, क्या कहना होगा शिवसेना के सांसद Sanjay raut का, ये देखने वाली बात रहेगी। क्योंकि Sanjay raut इस पर क्या बयान देते हैं इसका भी जनता इंतजार कर रही है कि किस तरीके से चैलेंज दिया गया है ये Raj Thackeray की तरफ से। और साफ शब्दों में ये भी कहा गया है कि सरकार ज्यादा दिनों तक नहीं रहती है, हमारा इम्तिहान ना ले, हमें जवाब देना आता है। यानी कि चैलेंज दिया गया है Raj Thackeray की तरफ से Uddhav Thackeray को इसी लाउडस्पीकर के मुद्दे को लेकर, जिसमें BJP की तरफ से भी यही मांगे कई बार उठाई गई हैं। और अगर बात की जाए ला अवैध लाउडस्पीकर की, तो इसके बाद को लेकर Raj Thackeray भी कई बार कह चुके हैं कि आखिरकार ये कोर्ट का मामला है, कोर्ट भी इस बात पर जवाब दे चुकी है, तो फिर Uddhav Thackeray जो हैं वो इस बात पर अमल क्यों नहीं कर रहे हैं। वहीं बात अगर हम उत्तर प्रदेश की करें तो उत्तर प्रदेश में पहले ही जो सरकार है वो हजारों की तादाद में अवैध लाउडस्पीकर उतार चुकी है उत्तर प्रदेश से। और इसी पूरे क्रम को लेकर मनसे चीफ Raj Thackeray तारीफ कर चुके हैं सीएम Yogi adityanath की, और उन्होंने कहा भी था कि सीएम Yogi adityanath Yogi उत्तर प्रदेश में है और हमारे पास भोंगी है। इस तरीके से कई बार वो Uddhav Thackeray के ऊपर तंज कस चुके हैं, पर उसके बावजूद भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है महाराष्ट्र सरकार की तरफ से लाउडस्पीकर के मुद्दे को लेकर। क्योंकि जहां एक तरफ मनसे की तरफ से ये बार-बार पर बात उठाई जा रही है कि अवैध जो लाउडस्पीकर हैं उनको हटाना चाहिए सरकार की तरफ से, तो वही शिवसेना के साथ सहयोगी पार्टी है एनसीपी, जिसकी तरफ से इन चीजों का विरोध किया जा रहा है। और वहीं बात हम करें शिवसेना के सांसद Sanjay raut की, तो वो पहले ही कह चुके हैं कि आज Raj Thackeray अगर लाउडस्पीकर के मुद्दे की बात कर रहे हैं, Hanuman Chalisa को लेकर बोल रहे हैं, तो वो BJP के भोपू बन चुके हैं। यानी कि अभी तक जो महाराष्ट्र की शिवसेना पार्टी है, जो बाला साहब ठाकरे के समय पर, यानी कि हिंदू हृदय सम्राट के नाम से जाने जाने वाले बाला साहब ठाकरे, जो कभी शिवसेना हिंदुत्व की पार्टी हुआ करती थी, आज वो किस तरीके से ला-, अवैध लाउडस्पीकरों को भी नहीं हटा रही है महाराष्ट्र में, और तमाम लोगों की कोशिश के बाद। और वहीं अगर हम मनसे चीफ Raj Thackeray की बात करें तो उन्होंने तो खुला चैलेंज दिया था और कहा था कि महाराष्ट्र सरकार को हटा देने चाहिए, एक्शन लेना चाहिए, पर उसके बावजूद भी किस तरीके से जिन लोगों ने अवैध लाउडस्पीकरों के खिलाफ आवाज उठाई, उसी के उन्हीं लोगों के ऊपर कार्रवाई की जा रही है, उन्हीं लोगों को जेल में भरा जा रहा है, उन लोगों को नोटिस भेजे जा रहे हैं। और यही बड़ा कारण है कि आखिरकार क्यों चैलेंज दिया गया है Raj Thackeray की तरफ से Uddhav Thackeray को, और क्यों इन बातों का जिक्र किया गया है कि सत्ता हमेशा नहीं रहती है। क्योंकि जिस तरीके की चीजें महाराष्ट्र सरकार की तरफ से अब की जा रही हैं, जहां एक तरफ Uddhav Thackeray बार-बार पर इस बात को कहते हैं कि आने वाले 25 से 30 सालों तक महाराष्ट्र में Uddhav Thackeray की सरकार रहने वाली है, तो वहीं दूसरी तरफ जमीनी जो आंकड़े हैं वो कुछ और ही चीजें दिखा रहे हैं। क्योंकि अगर नगर निकाय के चुनाव की भी बात करें, तमाम जो छोटे चुनाव इस वक्त पर महाराष्ट्र में हो रहे हैं, उन चुनावों में शिवसेना की स्थिति में ज्यादा इंप्रूवमेंट नजर नहीं आ रही है और जनता ऐसा लग रहा है कि शिवसेना को एनसीपी और Congress के साथ नकार चुकी है। और अब ऐसा भी हो सकता है कि इन चीजों को लेकर बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है शिवसेना को आने वाले महाराष्ट्र में बीएमसी के इलेक्शन को लेकर। वहीं अगर हम बात करें BJP की, तो BJP भी लगातार नवनीत राणा के मामले को लेकर शिवसेना के ऊपर और एमवीए सरकार के ऊपर हमलावर है कि किस तरीके से सिर्फ एक Hanuman Chalisa के पाठ को लेकर कार्रवाई की गई। Maha vikash Aghadi सरकार की तरफ से एक निर्दलीय सांसद के ऊपर, उनके पति रवि राणा के ऊपर, और आपको ये भी बता दें कि कोर्ट की तरफ से जमानत मिल चुकी है नवनीत राणा और उनके पति को, कुछ शर्तें भी दी गई हैं कोर्ट की तरफ से, पर उसके बावजूद भी किस तरीके से जो मामला है वो लगातार तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है महाराष्ट्र में Uddhav Thackeray की नीतियों के खिलाफ, कि जहां पर एक तरफ अगर लाउडस्पीकरों का मुद्दा है तो सरकार इस पर कोई फैसला नहीं ले रही है, और जो इसके लाउडस्पीकर के खिलाफ आवाज उठा रहे थे उन लोगों को लेकर एक्शन लिया जा रहा है और उन्हीं लोगों को जेल में डाला जा रहा है। और ये जो बात आज Raj Thackeray की तरफ से पत्र लिखकर उठाई गई है कि क्या इस तरीके का सर्च ऑपरेशन महाराष्ट्र की सरकार ने आतंकवादी और मस्जिदों में छुपे हथियारों के खिलाफ चलाया है, इसको लेकर क्या जवाब आता है एनसीपी की तरफ से और Congress की तरफ से, जो हमेशा महाराष्ट्र में तुष्टीकरण की राजनीति को लेकर सबसे आगे खड़ी रहती हैं। आखिरकार इन पार्टियों का क्या कहना होगा इस पत्र को लेकर, जो कि पत्र महाविकास अघाड़ी सरकार के चीफ बोले या महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray को भेजा गया है। और वहीं हम आपको बता दें कि अभी आने वाले कुछ दिनों में 5 अगस्त को Raj Thackeray आने वाले हैं उत्तर प्रदेश के अयोध्या। उस वक्त पे भी देखना होगा कि किस तरीके का माहौल क्रिएट होता है और क्या-क्या बयानबाजी राजनीतिक पार्टियों की तरफ से दी जाती है Raj Thackeray की इस उत्तर प्रदेश में विजिट को लेकर। Uddhav Thackeray जो लगातार अभी तक BJP के ऊपर हमलावर रहते हैं इसी पूरे मामले को लेकर, तो वहीं दूसरी तरफ महाराष्ट्र और तमाम जो देश भर की जनता है वो भी आज नवनीत राणा के ऊपर हुई कार्रवाई को लेकर सवाल जवाब कर रही है महाविकास अघाड़ी सरकार से कि आखिरकार महाविकास अघाड़ी सरकार को Hanuman Chalisa से इतनी क्या दिक्कत है और ऐसी क्या परेशानी। और वही लोगों का सवाल है कि आखिरकार महाविकास अघाड़ी सरकार को क्या समस्या है अवैध लाउडस्पीकर हटाने से। खैर, इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।